तमिलाडू के कुन्नूर में हुए हेलिकॉप्टर हाथसे में भारत की तीनों सेनाओं के प्रमुक जनरल विपिन रावत के साथ आगरा के विंग कमांडर प्रत्वीश सिंग भी थे एसे में आज आगरा के विंग कमांडर प्रत्वीश सिंग का अंतिम संसकार किया गया डियने जाच होने के कारण उनके शव की पहचान होने में काफी समय लग गया जिसके बाद उत्तरप्रदेश के आगरा में आज उनका अंतिम संसकार किया गया विंग कमांडर प्रत्वी सिंग को जब उनके बच्चों ने स्रद्धांजली दी तो देखने वालों का कलेजा फट गया प्रत्वी सिंग का पार्ति उस सरीर पहुँचने पर उनके 9 साल के बेटे अविराज ने सव पर रखी उनकी केप उठाई अपने सिर पर पहनी और पिता जी को सेल्यूट किया इसके बाद अविराज की मा ने ये केप अपनी 12 साल की बेटी अराध्या को पहना दी उसने भी सिर पर केप पैनी और नमाखों से मा कामिनी की तरफ देखा और कापते हुए हातों से पिता को आखरी बार शेल्यूट किया इस वीडियो को लेकर सोसल मीडिया पर तरह तरह की पृतिकरियाद देखने को मिल रही है जहां कई लोग इस वीडियो को लेकर कह रहे हैं कि पूत के पग पालने में ही दिखने लगे हैं तो कई लोग इस वीडियो को लेकर कह रहे हैं कि इसे देखकर कलेजा फट गया है आप भी देखिए ये वीडियो जिसमें विंग कमांडर प्रत्वी सिंग चोहान का बेटा अपने पिता के शोव पर रखी हुई केप को अपने माथे पर पहन रहा है कर अपने माथे पर रहा है